नमस्कार, आप देख रहे हैं DD News, मैं हूं गौतम रॉय। Dosti Ki Bullet Train हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शिखर वार्ता के लिए तीन दिवसीय भारत यात्रा पर दिल्ली आ चुके हैं। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने आज आबे के साथ मुलाकात की है और दोनों के बीच आपसी संबंधों को और मजबूत करने के लिए अच्छी बातचीत हुई है। कल का दिन दोनों देशों के पहले से ही घनिष्ठ संबंधों को और गहरा करने में ऐतिहासिक साबित हो सकता है, जब प्रधानमंत्रियों की शिखर वार्ता होगी। रक्षा, व्यापार और अन्य संबंधों को और पुख्ता करने के लिए कई करारों पर दस्तखत हो सकते हैं, जिनमें मुंबई से अहमदाबाद तक अंठानवे हजार करोड़ का बुलेट ट्रेन शुरू करने का समझौता भी शामिल है।
एशिया की दो प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के बीच तालमेल बिठाने और विशेष रणनीतिक संबंधों को नई ऊंचाई पर ले जाने के इरादे से जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे भारत पहुंच गए हैं। शिंजो अबे का पहला कार्यक्रम विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के साथ मुलाकात का था, जिसमें उन्होंने तमाम द्विपक्षीय मसलों पर बात की। शिंजो अबे की यात्रा से पहले ही भारत सरकार और जापान सरकार ने दोहरे कराधान को टालने और आय पर टैक्स के संदर्भ में राजकोषीय चोरी रोकने के लिए मौजूदा समझौते में संशोधन करने हेतु एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं। प्रोटोकॉल में कर संबंधी सूचनाओं के कारगर ढंग से आदान प्रदान के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्वीकृत मानकों का जिक्र है। इसमें इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि भारत के किसी निवासी के संबंध में जापान से जो सूचनाएं प्राप्त होंगी उन्हें जापान के समक्ष प्राधिकरण से स्वीकृति मिलने के बाद अन्य एजेंसियों के साथ साझा किया जा सकता है। शनिवार को शिंजो अबे की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ द्विपक्षीय सालाना शिखर वार्ता होगी। इस वार्ता में पीएम मोदी और जापानी प्रधानमंत्री पिछले एक साल में खासकर व्यापार और निवेश के क्षेत्र में लिए गए द्विपक्षीय निर्णयों पर प्रगति की समीक्षा करेंगे। इस दौरान दोनों देश भारत में बुलेट रेल प्रणाली की स्थापना के अट्ठानवे हजार करोड़ रुपए के करार के साथ कुछ अन्य समझौते भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री ने शिंजो अबे की यात्रा के संबंधों के और गहरा होने की उम्मीद जताते हुए ट्वीट किया है। अबे की यात्रा से भारत जापान संबंध और गहरे होंगे। शिंजो अबे दिल्ली से वाराणसी भी जाएंगे। वाराणसी पीएम मोदी का संसदीय निर्वाचन क्षेत्र है। वहां की यात्रा साढ़े चार घंटे की होगी और अबे इस दौरान वहां प्रसिद्ध दशाश्वमेध घाट पर गंगा आरती का दर्शन करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी उनके साथ होंगे। शिंजो अबे की यात्रा से पहले ही वाराणसी के लोगों में खासा उत्साह है। एक सैंड आर्टिस्ट ने वाराणसी में भारत जापान दोस्ती पर कलाकृति बनाई है। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री मोदी पिछले साल 30 अगस्त से 3 सितंबर तक जापान की यात्रा पर थे। टोक्यो में पिछले साल हुई शिखर वार्ता में दोनों प्रधानमंत्रियों ने द्विपक्षीय संबंधों का स्तर बढ़ाकर विशेष सामरिक और वैश्विक भागीदारी के स्तर पर ले जाने पर सहमति जताई थी। जापान यात्रा में शिंजो अबे मोदी के साथ क्योटो शहर भी गए थे और वहां वाराणसी और क्योटो के बीच सिस्टर सिटी समझौता हुआ था। इसी यात्रा को आगे बढ़ाते हुए दोनों देश संबंधों को नई ऊंचाई पर ले जाने के लिए तत्पर हैं।
तो किस तरह की रफ्तार, किस तरह की गति मिल रही है बुलेट ट्रेन की गति भारत और जापान के संबंधों को, Dosti Ki Bullet Train की हम बात कर रहे हैं। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ शशांक हैं, पूर्व विदेश सचिव, हमारे साथ प्रोफेसर राकेश मोहन जोशी भी हैं, भारतीय विदेश व्यापार संस्था से हैं। ये पहले आप से शुरू करूंगा शशांक साहब, आपको क्या लगता है जिस तरह से अब एक बार फिर शिंजो आबे आ रहे हैं, तीसरी बार आ रहे हैं, पहली बार प्रधानमंत्री मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद आ रहे हैं, अब लगता है कि जिस तरह की पहली बातचीत हुई थी, पहली मुलाकात में इन दोनों नेताओं की उनके प्रधानमंत्री के बनने के बाद, उसमें और तेजी लाई जाएगी जिस तरह से बुलेट ट्रेन की भी बात हो रही?
शिंजो आबे ने पर्सनली अपने को बहुत कमिटमेंट किया है भारत और जापान की मैत्री के लिए, और वो कहते हैं कि वो हमेशा से मानते रहे हैं कि भारत और जापान का मैक्सिमम पोटेंशियल जो दो देशों का हो सकता है कोऑपरेशन का, वो है, और इस समय वो इसमें लगे हुए हैं कि किस तरीके से उस पोटेंशियल को रियलिटी में लाया जाए।
जी।
और हम लोगों की ग्लोबल स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप बन चुकी है और उसमें जो है प्रधानमंत्री मोदी जब जापान गए थे, उन्होंने जो अपने प्रोजेक्ट्स हैं इंडिया में, मेक इन इंडिया है, स्किल डेवलपमेंट है, क्लीन इंडिया है, इन सब में उन्होंने कहा कि जापान के साथ में मिलके चलना चाहेंगे। तो मेरे ख्याल से जो जापान जो लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप की बात करी है भारत के साथ में और ये ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, तो मेरे ख्याल से ये जापान जो है इस बार ऐसी बात करेगा कि ऑलरेडी जो ओ ई सी एफ असिस्टेंस है भारत की इस समय दुनिया में सबसे ज़्यादा भारत को मिल रहा है।
हम्म।
इस समय जब हमने बुलेट ट्रेन की बात हुई है तो उन्होंने इतने अच्छे टर्म्स पे, फाइनेंशियल टर्म्स पे भारत को बुलेट ट्रेन देने की बात की है और उसका टेक्निकल टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र भी करीब 80% जो है वो कहते हैं कि भारत में बनेगा और बहुत जल्दी बनना शुरू हो जाएगा।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से उनको जो है जो धक्का लगा इंडोनेशिया में, चीन जो है वहाँ पर जापान को नीचा दिखा के आगे उनकी बुलेट ट्रेन वो ले गया है।
हम्म।
तो अब जापान ने कहा कि भारत दूसरा देश है, बल्कि जो उनके हिसाब से तो नंबर वन देश है एशिया में पार्टनरशिप के लिए, लेकिन वो नहीं चाहते थे।
और मेट्रो तो चल ही रही है दिल्ली में जापान के सहयोग के साथ।
और दिल्ली में मेट्रो चल रही है और वो मेट्रो बहुत सक्सेसफुल है। और इसी प्रकार से अब जो कई क्लीन वो शहर बनाने में स्मार्ट सिटीज़ के लिए जो बात बनी है कि कोबे और वाराणसी में पार्टनरशिप होगी और किस तरीके से पुराने से पुराने शहरों को बिल्कुल स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट के लिए भी आगे ले जाया जाएगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो मेरे ख्याल से इसमें जो है वो चाहते हैं कि पूरे तरीके से, और फिर बात करी जाए अगर रक्षा क्षेत्र में और इंडियन ओशन में और पैसिफिक में, तो वो बात करेंगे।
जी जी जी। उस पर मैं थोड़ा बाद में आना चाहूँगा।
जी
पहले हम, और आपने वाराणसी का भी जिक्र किया तो इस बार जा भी रहे हैं आबे साहब वहाँ पर, प्रधानमंत्री मोदी भी वहाँ पर, दोनों साथ होंगे। जिस तरह से जब प्रधानमंत्री गए थे जापान तो क्योटो गए थे और आपसी संबंध भी है क्योटो और वाराणसी के, जिसमें आप लगता है कि वाराणसी को जो मदद मिलनी थी एक विकसित आधुनिक शहर बनने के लिए, अब उसमें भी काफ़ी तेज़ी आएगी।
हमको लगता है कि बहुत आवश्यक है कि एक तो बहुत पुराना शहर है, तो जटिल समस्या, फिर गंगा को क्लीनिंग का वो मामला चल रहा है, तो मेरे ख्याल से अगर जापान का साथ रहेगा तो हो ना हो, मैं पूरी उम्मीद है कि इसमें जल्दी से जल्दी वाराणसी जो है वो क्योटो की तर्ज पर एक अच्छा जो है नया शहर की तरह से भी निकल कर आ सकता है।
जटिल समस्या है वहाँ की, पुरानी समस्या समस्याएँ भी हैं। जी। हम्म प्रोफेसर जोशी, आपको लगता है कि ये जो एक लैंडमार्क इसमें कह सकते हैं कि एक समझौता होगा बुलेट ट्रेन चलाने का, शिंकानसेन टेक्नोलॉजी आ सकती है भारत में, जैसे कि शशांक साहब भी कह रहे हैं कि 80 परसेंट तक आ सकती है, उसकी तकनीक भी हो जाएगी यहाँ पर। <clears throat> लेकिन जिस तरह के लक्ष्य रखे गए हैं, पिछले साल रख रखा गया था कि डबल हो जाएगा, दुगना हो जाएगा जिस तरह का ट्रेड होता है, तिजारत होती है, उसको थर्टी फोर बिलियन डॉलर्स का चौंतीस चौंतीस अरब डॉलर करने का था 2019 तक। आपको लगता है कि उसमें अब तेज़ी आएगी, क्योंकि ये एक थोड़ा सा यहाँ पे कह सकते हैं कि गाड़ी अटकी हुई है?
देखिए, जापान और भारत की पार्टनरशिप एक नेचुरल कॉम्प्लीमेंटरिटी पे बेस्ड है और हम नेचुरल सिनर्जिक पार्टनर हैं। उसके अंदर आप देखिए, इंडिया का आपने देखा कि हमारा एक्सपोर्ट में शेयर समहाउ 1.7 1.8 के करीब चल रहा है।
जी।
पिछले 10 मंथ में आपने देखा कि इंडिया के एक्सपोर्ट के अंदर लगभग 18 से 20 परसेंट की गिरावट आई है।
हम्म।
इंडिया की जो बेसिक प्रॉब्लम है वो ये है कि एक तो हमारी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर प्रॉब्लम है।
जी।
Manufacturing India account only for 1.8 1.9 percent of the world manufacturing. तो ये जो एक तो प्राइम मिनिस्टर का ये कि Make in India, and the basic problem in Make in India is our capacity to make. Now capacity to make is Japan is a natural partner for India. Now why?
hmm
Japan के अंदर आप देखिए कि जापान के भी एक्सपोर्ट में गिरावट आई है। If you see 1993, the Japan share in the world export was almost 9.9%, which has now come down very substantially uh, to almost 2.2%, something like that.
hmm बहुत भारी गिरावट है।
बहुत भारी गिरावट है। अभी जापान,
तो जापान को उसमें भारत को उसको बढ़ाने की काफ़ी ज़रूरत है।
इसलिए जापान को मार्केट चाहिए, जापान को मार्केट चाहिए और इंडिया मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में तब तक नहीं आ पाएगा जब तक हमारी कैपेसिटी नहीं।
हम्म।
तो उसमें दो चीजें, एक तो लॉजिस्टिक्स, एंड लॉजिस्टिक्स के अंदर जैसे कि जो बुलेट ट्रेन की बात है जो आपने आज हेडलाइन भी दी है, तो bullet train is a natural partner. Point one percent के ऊपर जो उन्होंने फाइनेंसिंग की है, which is probably the best finance could be available to any country in any part of the world.
जी।
एक टेक्नोलॉजी का जहां तक सवाल है, you know you know the various report has said that probably it is the best and the most safest technology which I think we are getting.
hmm. Ji.
दो स्पीड के अंदर है कि शंघाई वाली ट्रेन की स्पीड लगभग 450 है, इसकी स्पीड थोड़ी 340 350 के करीब आ रही है।
हम्म। हम्म
But if you see India की on an average the speed is somewhere between 40 to 60 kilometre.
ji.
So that way I think it's it's a win win situation.
हम्म इससे ही काफ़ी ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ जाएगा।
जमीन आसमान का फर्क पड़ जाएगा। अच्छा, ट्रेड का जहां तक सवाल है, आज की तारीख के अंदर आप देखिए कि लगभग जापान का 140 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है।
हम्म।
So Japan under any circumstance is under extreme pressure to find markets for export. अच्छा, जापान के अंदर the growth rate is very less.
Hmm.
Now India is a fastest growing economy among the, in the big economy we are, uh, you know rather the fastest growing economy with seven, seven point five percent. तो इसलिए India is a natural market in short term, medium term and long term. अच्छा, दूसरा अगर आप एफडीआई के भी अगर उस पर जाते हो, FDI although Japan stands fourth in terms of the FDI, but शुरू के दो अगर टेक्निकलिटीज के ऊपर आप देखिए कि भाई मॉरिशस एंड सिंगापुर है, and there is a lot of you know the analysis says that Mauritius and Singapore basically the Indian you know routing of the money.
hmm. Ji.
Third position comes the UK and then Japan. So Japan is a country from where the real investment is coming, and over 1200 Japanese companies are already in India, and Japan is one which I think help India in making you know uh, our dream into reality, make in India, manufacture export, growth in export.
hmm. वो दूसरे नंबर पर हो जाता है। ji. hmm hmm.
So I think it's a win-win relationship. Japan में दूसरी एक और प्रॉब्लम है, you know Japan is has a problem of aging population.
बिल्कुल।
Now Japan, with that aging population in Japan,
तेईस प्रतिशत उनकी शायद जो जनसंख्या है वो 65 से ऊपर है।
25%, almost 25%, 65 से ऊपर है।
जी।
तो जापान के अंदर now and therefore manufacturing in Japan is you know increasingly getting difficult and incompetitive.
Hmm hmm.
Therefore they also need to find out a place where they can manufacture competitively, not only for marketing in India, for marketing for rest of the world.
hmm hmm
This हाँ।
<clears throat> प्रोफेसर जोशी तो बात करें शशांक साहब मैन्युफैक्चरिंग की ज़्यादातर, लेकिन जो मूलभूत हमारा ढांचा है उसमें भी जापान, जैसे कि बुलेट ट्रेन की बात हो रही है, और किन किन स्पेसेस में, किन किन क्षेत्रों में हमारी मदद कर सकता है, हमारे साथ जुड़ सकता है, जापान का भी फ़ायदा हो, भारत का भी फ़ायदा हो।
ऐसा है कि जापान हमारे साथ में मिलके तो चल रहा है, पोटेंशियल हमेशा से ही रहा है, लेकिन जब से जापान और चाइना के बीच में थोड़ा सा कुछ मनमुटाव सा रहा है, क्योंकि उनके देखिए इकोनॉमिक रिलेशंस बहुत स्ट्रांग हैं, लेकिन पॉपुलर फीलिंग्स एक दूसरे के खिलाफ बहुत ज़्यादा है।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
आम जनता जो है चीन में जापान को अपना एनिमी मानती है, जापान में भी चीन के खिलाफ बहुत फीलिंग्स हैं कि ये जो है किस तरह से ईस्ट चाइना सी में जो है या ईस्ट सी में वो चाहते हैं कि सारा का सारा उनका वहाँ पे जो आधिपत्य बना रहे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
दूसरी प्रॉब्लम साउथ चाइना सी में भी आ रही है, तो आसियान देश भी जो है उसमें नाराज़ हैं। तो एक प्रकार से जापान को लगता है कि वियतनाम, इंडिया और इंडोनेशिया, ये तीन ऐसे देश हैं एशिया में जो उनके साथ में बहुत अच्छे तरीके से मिलके चल सकते हैं।
हम्म। हम्म। और सिर्फ जापान को नहीं लगता, अमेरिका को भी लगता है ऐसा ही।
और भारत के साथ में वो हम लोगों ने जो जापान, इंडिया और अमेरिका के साथ में जो इस तरह से मालाबार एक्सरसाइजेज अभी करी गई थी, और जापान ने ये कमिट किया है कि हर साल जब भी मालाबार एक्सरसाइजेज होंगी वो हमेशा इसमें पार्टिसिपेट करेंगे।
जी। हम्म।
तो एक तरीके से जापान जो है अपना वो जो इंडो पैसिफिक की बात करते हैं कि इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के साथ में मिला के जो पूरा क्षेत्र है, तो उसमें एक समय था जबकि एक ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर ने बोला कि हमें एशिया में इंडिया को नहीं काउंट करना चाहिए, तो वो मलेशिया के प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद ने उनको बोला कि मैंने ऐसा कभी नहीं सीखा है और मैं नहीं सीखना चाहता हूँ इस तरह की बातें।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
अब जापान ने जो है इतनी कोशिश करके भारत को एशियन जो समिट बनी है, एशियन इकोनॉमिक समिट, उसमें इंट्रोड्यूस किया।
जी।
ये जो regional cooperation for economic partnership चल रहा है, उसमें जो है उसमें जापान भी बहुत मदद कर रहा है, बाकी आसियान देश भी बहुत मदद कर रहे हैं कि भारत इसमें आगे बढ़ के आ रहा है।
हम्म।
तो एक प्रकार से मैं कहूँगा कि जापान का जो पॉलिसी पूरे एशिया के बारे में और विश्व के बारे में बन रही है, उसमें जापान और इंडिया की पार्टनरशिप बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
विश्व के बारे में कह रहे ये कहना चाहूँगा, जैसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का मसला है, तो हम लोगों का एक ग्रुप ऑफ फोर है, जिसमें जापान भी है, भारत भी है, ब्राज़ील और जर्मनी भी है।
बिल्कुल। जर्मनी भी है, ब्राज़ील भी है, जी।
तो उसमें वो मिलके चाहते हैं कि संयुक्त राष्ट्र में जो है जितने जल्दी से जल्दी सुधार हो सकें, उनमें इन चारों देशों को पूरी कोशिश करनी चाहिए।
हम्म।
और फिर अफ्रीका से अगर वो मालूम चल जाता है कौन से देश आ रहे हैं, तो फिर इसमें आगे बढ़ा जा सकता है। तो एक प्रकार से मैं कहूँगा कि एशिया में किस तरीके से रिश्ते बनने चाहिए और भारत की क्या भूमिका होनी चाहिए एशिया में और विश्व में, उसमें जापान चाहता है और अमेरिका ने भी पूरे तरीके से सपोर्ट किया और जापान अमेरिका के बहुत स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है।
हम्म। हम्म। और मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि पेरिस में किस तरह से जापान भारत के साथ खड़ा हो रहा है, क्योंकि उस पहलू के ऊपर ज़्यादा कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है, क्योंकि पेरिस में जो हो रहा है वो बहुत काफ़ी हद तक आगे की जो राह है, अगर आपको आर्थिक तौर पर भी कोऑपरेट करना है तो क्योंकि सब कुछ सस्टेनेबल होना चाहिए, सब कुछ ऐसा होना चाहिए कि पर्यावरण और प्रकृति साथ साथ चलें, तो ये बहुत ज़रूरी है।
नहीं, जापान के पास देखिए ऐसा है कि वहाँ जब से फुकुशिमा डिज़ास्टर हुआ है तो न्यूक्लियर रिएक्टर्स के ऊपर एक तरीके से वहाँ पर बिल्कुल वो स्टॉप लग गया है।
जी। हम्म
अब वो कोशिश क्या कर रहे हैं, क्लीन कोल टेक्नोलॉजी को लेकर वो कर रहे हैं, सोलर टेक्नोलॉजी को किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से इस्तेमाल किया जाए और विंड टेक्नोलॉजी और जो भी इस तरह की जो रिन्यूएबल टाइप की टेक्नोलॉजीज़ हैं।
हम्म हम्म हम्म
हमारे यहाँ जो है कोल जो है बहुत ही मेजर सोर्स है हमारे थर्मल पावर स्टेशंस का, लेकिन हमारे यहाँ भी कोल वॉशरीज की बात चली है, लेकिन हम जापान के साथ में अगर क्लीन कोल टेक्नोलॉजी के लेके जो बहुत सक्सेसफुल है वहाँ पर चलेंगे तो ये ये अमेरिका और वेस्ट के कंट्रीज़ कह रहे हैं तो हमारे यहाँ इंटीग्रेटेड प्लांट्स बन सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म हम्म हमारे यहाँ भी इंटीग्रेटेड प्लांट्स लगाए जा रहे हैं।
इस तरह के सुपर थर्मल पावर स्टेशंस लगे हुए हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है।
हम्म हम्म
और सोलर एनर्जी में भी जो है भारत में जो है सूरज का इतना अच्छा वहाँ प्रभाव है, तो हम सोलर एनर्जी में, विंड एनर्जी में अगर जापान के साथ में मिलकर चलेंगे तो सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट है, जिसकी बात हमारे हमेशा से वेदों में भी कही गई है, उपनिषदों में कही गई है, उसको साथ में लेकर हम चलेंगे तो हमारे यहाँ जो जो हमारा विचार है कि विश्व में किस तरीके से जो है क्लीन एनर्जी चलनी चाहिए, तो हमें सीखना नहीं औरों से, हमें जो है जापान के साथ में और हमारे जो पुराने विचार हैं उनको साथ में लेके चलेंगे तो भारत जो है इसमें बहुत तेज़ी से उभर उभरता आएगा।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म। लेकिन प्रोफेसर जोशी, जहाँ तक परमाणु ऊर्जा का सवाल है, वो भारत के लिए काफ़ी अहम है उसके पूरे एनर्जी मिक्स में, और जापान के साथ उसको लेकर काफ़ी बातचीत काफ़ी टाइम से हो रही है और इस बार उम्मीद है कि और प्रगति होगी। आपका क्या आकलन है? कई लोग कह रहे हैं कि समझौता भी हो सकता है, लेकिन अभी शायद वो मुमकिन नहीं हो पाएगा।
नहीं, अब देखिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में the reactor you buy from any country, you buy from America और France, but some of the components of this reactors basically जो जापान से कहीं ना कहीं आता है। तो Japan is a very important partner for servicing this. Japan में प्रॉब्लम ये है कि उनकी जो डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, you know, to, uh, to satisfy that constituency, because Japan in the World War II had already, uh, uh, you know, uh, they have uh, faced that uh, atomic disaster, and therefore we are, they are very very concerned, you know, uh, before transferring this technology to any other country.
ji बिल्कुल बिल्कुल
तो वो एक उनके साथ एक uh, बड़ा इशू है। सो, मुझे ऐसा लगता है कि भारत के साथ समझौते में उनकी डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूएंसी इसके अंदर आड़े आ सकती है। बट इंडिया का जहां तक सवाल है कि you know we we project कि ultimately India is a country with the highest number of people without electricity. India के अंदर आप देखो Delhi is the most polluted city on the earth है, वो तो आपने देखा। उसका एक जो सोल्यूशन है एंड एंड एटॉमिक एनर्जी जो है वो एक क्लीन एनर्जी निश्चित रूप से है। उसके लिए इंडिया को जो है जापान के सपोर्ट की भी आवश्यकता है और जापान को अपने मार्केट मार्केट भी चाहिए, Because and India is you know is a tremendous growing market for their nuclear energy also.
बिल्कुल।
तो वो एक मार्केट है। बट मुझे ऐसा लगता है कि ये दोनों चीज़ें एक पॉलिटिकल इशू है, लीगल इशू है, and more than that what is very important is you know the domestic constituency which uh, you know the, the government of Japan has to satisfy with there. But at the same time the infrastructure is a very important issue, because infrastructure export के अंदर you talk of managing cities, you talk of managing infrastructure. Japan gives the, the you know state of art technology, and I think the at the terms they are giving probably could be the best for this country.
Okay, but यहाँ पर uh, क्योंकि uh, हम काफ़ी हद तक बात uh, एक नेतृत्व की भी कर रहे हैं, क्योंकि खासकर जहाँ पर गाड़ी अटकी है अगर परमाणु संबंधों को देखें तो एक तरफ प्राइम मिनिस्टर आबे हैं, दूसरी तरफ हमारे प्रधानमंत्री हैं मोदी।
निश्चित रूप से।
आपको लगता है कि नेतृत्व बिल्कुल अलाइंड है, बिल्कुल इस तरह से अलाइंड है कि कुछ न कुछ उसमें होके रहेगा? जैसे कि रक्षा को लेकर जापान का एटीट्यूड बदला है, उसका नज़रिया बदला है, कानून भी अब बदल गए हैं, परमाणु संबंधों को भी अब और घनिष्ठ बनाया जा सकता है।
आ, मुझे पूरी उम्मीद है इस मामले में। जैसे प्रोफेसर जोशी ने कहा कि दिक्कतें सिर्फ उनकी डोमेस्टिक उस कॉन्स्टिट्यूएंसी की आती थी, लेकिन अब वो जो है,
तो डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूएंसी तो रक्षा के कानून को बदलने के लिए भी बहुत उसका विरोध हो रहा था।
लेकिन अब रक्षा कानून ने बदल दिया, उसका पहले विरोध हो रहा था लेकिन अब उसमें सहमति बन गई है।
विरोध तो तब भी पुरजोर हुआ जब वो पास हो रहे थे कानून, लोग ऑक्स वॉक करके जा रहे थे और नारे लगा रहे थे संसद में।
नहीं, क्योंकि एक जापान का जो पैसिफिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन रहा है और वो उन्होंने जापान ने खुद एस्टेब्लिश नहीं किया था, वो किसी बाहर से जो है एक मिलिट्री पावर ने एस्टेब्लिश किया था, जो जनरल मैकार्थर थे उन्होंने वो बनाया था कॉन्स्टिट्यूशन।
जी। हम्म।
तो एक प्रकार से जिस तरह की नई स्थिति बन रही है जापान के चारों तरफ और चीन जो है जिस तरीके से मसल पावर अपनी दिखाने में लगा हुआ है और देशों को, तो उससे जापान को थोड़ा सा सपोर्ट मिला है।
हम्म हम्म।
अपने जो उनके पहले अमेरिका से भी दोस्त हैं, कोरिया में भी थोड़े से फीलिंग्स रहती हैं जापान के अगेंस्ट, लेकिन उन्होंने भी थोड़ा सा इसको दिया है।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से जो है जापान कोशिश कर रहा है कि अगर भारत के साथ में मिलकर चलेगा आगे तो भारत की इतनी अच्छी रेपुटेशन है एशिया में, और ये सब देश जो है, जो चीन हो चाहे कोरिया हो चाहे कोई भी हो, वो ये नहीं चाहेगा कि भारत को बिल्कुल इस तरह से जो है अपने खिलाफ नेगेटिव फीलिंग्स करवाए।
हम्म। हम्म।
आपने देखा होगा कि चीन जो है जिस तरीके से उसने कोशिश करी, पहले भारत को कहा कि नहीं आप साउथ चाइना सी में मत आइए, ये वियतनाम के साथ में एग्रीमेंट्स वगैरह मत कीजिए, लेकिन फिर ज़्यादा आगे वो बोले नहीं है इसके बारे में, क्योंकि उनको मालूम है कि जो इंडियन ओशन में भी वो जिस तरीके से आगे बढ़ते चले आ रहे हैं तो भारत उनको उस पर रोक लगा सकता है, उनको टोक सकता है।
ओके। हम्म। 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 बिल्कुल।
लेकिन भारत ने खाली यही कहा है कि अगर कमर्शियल आप प्रोजेक्ट्स लगाते हैं श्रीलंका में या और देशों में इंडियन ओशन के, तो भारत उसको नहीं अपोज करेगा, लेकिन भारत की सिक्योरिटी के मसले पर भारत किसी तरह से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा।
हम्म हम्म। हाँ, ऐसी पनडुब्बियाँ आती रहेंगी उसमें तो दिक्कत होगी।
तो पनडुब्बियाँ वगैरह आती हैं तो उस तरीके से तो भारत नहीं पनडुब्बियाँ ले जा रहा है इस समय चीन के उसमें खिलाफ करने के लिए, लेकिन भारत सिर्फ ये चाहता है कि साउथ चाइना सी हो चाहे ईस्ट चाइना सी हो, ओपन और इंटरनेशनल रेगुलेशंस के हिसाब से हमारा जो है ये सीज में ट्रेड और ट्रैफिक वगैरह मूवमेंट रहना चाहिए, और इसमें चीन जो है इसमें ज़्यादा अपोज नहीं कर सकता है।
हम्म। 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 और यहाँ पे रक्षा अगर संबंधों की बात की जाए तो वो दोनों नज़रिए से आपसी संबंध जो रक्षा के लिए उनको भी और व्यापार के लिए भी बहुत अहम है। इसमें भी आपको लगता है कि जापान अब यूएस टू जो मैरीटाइम रिकॉनेसेंस एयरक्राफ्ट है उनकी सेल की बात हो रही है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की वहाँ भी बात हो रही है, ये भी कहा जा रहा है कि एक फ्रेमवर्क अग्रीमेंट हो सकता है overall defence manufacturing technology transfer पे। आपको लगता है कि ये भी एक सही दिशा है और इसमें जल्द से जल्द अगर इस दौरे में नहीं तो अगले दौरे में कार्रवाई होनी चाहिए?
वो वो निश्चित रूप से, क्योंकि भारत आपको पता है कि हम डिफेंस इक्विपमेंट के सबसे बड़े दुनिया में आयातक हैं और हम इतने बड़े आयातक हैं कि दूसरे तीसरे नंबर का मिला मिला के जो डिफेंस इंपोर्ट है उससे भी हम लोग ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं।
हम्म।
अच्छा, जापान के साथ ये है कि Japan has to find market for their defence equipment और स्पेशली जो अभी ये इसकी जो बात हो रही है the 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 sea sea planes which Japan want to sell, वो है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
तो मुझे लगता है it's a win win situation in case भी। अच्छा, कोई भी इकोनॉमिक एग्रीमेंट या trade agreement specially in case of defence और infrastructure does not happen without a political will.
हम्म Hmm
And इस कंडीशन में यह है कि दोनों नेताओं में एक सिमिलरिटी है कि दोनों नेशनलिस्टिक हैं एंड दोनों चूंकि नेशनलिस्टिक हैं, so they are not worried about their constituency, you specially because you know both of them are regarded well in their constituency.
हम्म। हम्म।
तो इस सिमिलरिटी से मुझे लगता है कि जो लीगल बाधाएं हैं उसको दूर करने में निश्चित रूप से मदद मिलेगी।
हम्म।
और जैसा आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर जापान में गए तो उन्होंने क्योटो के साथ जो प्रोटोकॉल किया वाराणसी वाला, तो अच्छा, हमको जो स्मार्ट सिटी का इनका प्रोजेक्ट है उसके अंदर भी मुझे लग, लगता है कि इनकी जो पॉलिटिकल will है, पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है, which is going to play very crucial role in you know agreements between these two countries, and it's a win win situation for both.
हम्म। hmm आपको आपको भी लगता है Shashank साहब कि आपको कोई दिक्कत नहीं है जहाँ तक रक्षा संबंधों को you U S to की तो एक बात हुई, लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बाद में आ सकती हैं उनको आगे बढ़ाने में?
We need that.
नहीं, देखिए, बहुत समय से भारत ने जो है बहुत रक्षा समझौते नहीं किए थे, समय भी लगता है भारत के अंदर।
हम्म।
और जब से मेक इन इंडिया का प्रोजेक्ट चला है तो भारत की जो डिफेंस ओरिएंटेड मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं वो नई नई कंपनीज आके इसमें क्षेत्र में आ रही हैं, तो प्राइवेट कंपनीज आ रही हैं।
हम्म प्राइवेट कंपनीज आ रही हैं।
तो ये समय है जबकि फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स चाहते हैं कि जो बड़ी केपेबल इंडियन कंपनीज हैं उनके साथ में टाई अप कर लिया जाए ताकि आगे के लिए लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप उनके साथ में बन सकती है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अगर वो मौका छोड़ देते हैं तो फिर आगे उनको काफ़ी समय लग सकता है दूसरी कंपनीज को ढूंढने के लिए।
हम्म। तो उसमें तो तकनीक ट्रांसफ़र करना भी बेहद ज़रूरी हो जाता है।
वो तकनीक ट्रांसफ़र करना, स्पेयर पार्ट्स का जो है करना, ये सब चीज़ें बहुत चीज़ें आती हैं इसमें, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र वगैरह का इसमें बहुत कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप रहती है।
हम्म। हम्म।
और उसमें हमें डोमेस्टिक उनका भी लेजिस्लेशन देखना होता है कि अगर उनको चेंज करना होगा तो उसमें किस तरीके से वो इस एग्रीमेंट के अंदर जो है उसको आपको मान जाएंगे या हर बार उनको एग्रीमेंट कांग्रेस के पास जाना पड़ेगा, पार्लियामेंट के पास जाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म
जैसे अमेरिका का हमको मालूम है कि हर बार अगर जो है उनको चेंज ट्रांसफ़र करने के लिए उनको अपने कांग्रेस पे जाना पड़ता है, तो इसलिए वहाँ बड़ी कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप हो जाती है।
उनको जाना पड़ता है। हम्म।
तो जापान के साथ में अगर इसमें नहीं होता है तो मेरे ख्याल से जापान के साथ हम आगे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ सकते हैं।
हम्म। तो कितनी उम्मीद है कि इस बार कुछ इस पर कुछ हो पाएगा ठोस?
आबे साहब ने जिस तरीके से बात करी है और लिखा है अपना उन्होंने अपने आर्टिकल में आज टाइम्स ऑफ इंडिया में, तो मुझको लगता है कि वो कोशिश कर रहे हैं कि इस बार कुछ ना कुछ तो वो एग्रीमेंट हो जाए डिफेंस एरिया में, क्योंकि उनकी डिफेंस पॉलिसी जो बनी है उसमें उसके लिए भी एक महत्वपूर्ण ये मुद्दा रहेगा कि किस तरीके से जो है एक और एशियन महत्वपूर्ण देश से इसको सपोर्ट मिल रहा है।
लिखा है। जी। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। और सिर्फ एक और एशियन महत्वपूर्ण देश भारत नहीं है, जापान के लिए तो बहुत ही वाइटल है। एक तरह से लोग तो ये भी कैसे कह, कह रहे हैं कि अलायंस हो सकता है, एक एशियन जी टू की भी बात हो रही है, एक और आर्टिकल आज लिखा गया है। लेकिन आपको लगता है कि भारत इस तरह के संबंध बना सकता है जापान के साथ, क्योंकि नॉर्मली भारत अलायंस नहीं करता है?
देखिए, हमें ये भी ध्यान में रखना होगा कि एक तो भारत के रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो किसी एक देश नहीं पूरा कर सकता है।
हम्म।
तो पहले जो पुराने ज़माने में नॉन अलाइनमेंट की बात करी गई थी उसकी एक वजह ये भी थी कि कोई एक देश हमारे रिक्वायरमेंट्स को मीट नहीं कर सकता था।
हम्म।
अभी भी ये बात रहती है। तो अगर हम ये कहें कि नहीं खाली हम जापान के साथ में चलेंगे या किसी, तो पार्टनरशिप हमारी रहेगी, चीन भी आएगा साथ में तो हम चीन के साथ भी चलना चाहेंगे, क्योंकि हम ये नहीं चाहते हैं कि हम देखते हैं कि ये चीन जो है अब पाकिस्तान या कुछ और देशों के साथ में हमारे खिलाफ खड़ा होगा और हम जापान के साथ में उनके सामने खड़े होंगे, नहीं, ऐसी बात नहीं है।
हम पार्टनरशिप करते हैं। हम्म। हम्म।
हमेशा जब भी बात हमारी हुई है, चाहे जापान से, चाहे अमेरिका से, चाहे किसी से, हमेशा बात ये रही है कि चीन को साथ में लेकर चलना है।
हम्म।
खाली हम ये चाहते हैं कि जो एशिया के देश हैं उनको एक नए तरीके की रिलेशनशिप बना के चलना है, दोस्ती की और साथ साथ आगे बढ़ने का।
हम्म।
और देखिए, कई बार कहा गया है कि एशिया में पूरा पॉसिबिलिटी है कि दो या तीन देश आपस में मिलजुल कर आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म
तो ऐसे में मैं सोचता हूँ कि जापान के साथ में एक्सक्लूसिव और बिल्कुल क्लोज टाइप के अलायंस बनाना तो ठीक नहीं रहेगा, लेकिन जितना हम जा सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ चीन के साथ में भी हमको ये ध्यान रखना होगा कि उनके पास बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, टेक्नोलॉजीज़ हैं जो कि हमारे साथ में चलना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जो मेक इन इंडिया का प्रोग्राम है उसमें अगर चीन का पूरा हमें सहयोग मिलता है तो हमारे को उससे फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा।
हम्म। हम्म हम्म आर्थिक आर्थिक दृष्टिकोण से भी आपको लगता है कि यही सही नीति रहेगी, क्योंकि एक चीज़ जो चीन के पास है और जापान के पास भी हो सकती है, लेकिन जापान का ज़्यादा फोकस ऑटोमेशन पे रहा है। भारत में रोज़गार की बहुत ज़रूरत है और उस तरह की तकनीक जो रोज़गार पैदा करे ह्यूमंस के लिए, ना कि ऑटोमेटेड रोबोटिक्स की तरफ हम जाएं, वो भारत के लिए ज़्यादा कारगर रहेगा।
नहीं, चीन से दोनों, एक तो चीन दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक है with 12.5% share in the world market.
हम्म
दूसरा, you know the the cost, जो कॉस्ट ऑफ गुड्स है जो हम चीन से इंपोर्ट करते हैं, they are very very competitive in the international market. अच्छा, इसीलिए चीन जो है वो जापान का भी बहुत बड़ा ट्रेड पार्टनर है। अच्छा, इसलिए कुछ प्रोडक्ट सेगमेंट्स हैं, specially for the mass product segment, it's मतलब चीन को रिप्लेस करना अत्यधिक मुश्किल है। और उसको जैसा कि अभी शशांक जी ने बताया कि हम किसी एक देश से नहीं, क्योंकि वो एक अलग मार्केट सेगमेंट है जो चीन हमको पूरा करता है, वो एक अलग मार्केट सेगमेंट हो जापान पूरा करता है, and they are different market segment जिसके लिए हमको फ्रांस की या अमेरिका की जरूरत है।
हम्म हम्म
तो ये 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 एक मल्टीपल और कॉम्प्लेक्स पार्टनरशिप है। तो इससे मुझे ऐसा लगता है कि चीन जो है वो अत्यधिक इंपॉर्टेंट है, बट जापान के लिए जो एक तो high end technology at very cost effective and जो उनकी फाइनेंस टर्म्स हैं वो इतनी अच्छी हैं, इतनी अच्छी हैं, and the state of art technology that it's a win win situation.
हम्म हम्म अंत में आपसे एक क्लोजिंग कमेंट शशांक साहब की डिलीवरेबल्स के हिसाब से आप इस बार किन किन चीज़ों की उम्मीद कर रहे हैं, किस तरह के समझौते होंगे जो आगे आने वाले दिनों में दोनों के लिए काफ़ी लाभदायक होंगे?
नहीं, सबसे बड़ी बात तो ये बुलेट ट्रेन का है, मैं क्योंकि कैबिनेट ने अप्रूवल ले लिया है तो इसमें सबसे ज़्यादा जो है जल्दी से जल्दी इसको करना होगा, क्योंकि देखिए जापान बड़ा कंजर्वेटिव देश रहा है, बहुत समय लगाता है डिसीजन लेने में, कोई कोऑपरेशन प्रोजेक्ट्स वगैरह करने में।
जी जी। हम्म। हम्म।
अब चूंकि बात ये हो चुकी है और ये नब्बे हज़ार के करीब, छियानवे हज़ार के करोड़ के करीब ये मामला चल रहा है, तो इसको सबसे ज़्यादा इस पर आगे बढ़ना चाहिए।
हम्म।
दूसरा, अगर रक्षा क्षेत्र में हम आगे बढ़ सकते हैं तो ज़रूर, और बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत सारी प्रोजेक्ट्स ऐसी हैं, फिर ये क्लीन सिटी डेवलपमेंट के लिए, रिवर वाटर क्लीनिंग के लिए, जो ये सारे ऐसे उनकी टेक्नोलॉजीज़ हैं, पावर जनरेशन में जो है, मैं कहता हूँ कि कोल के बारे में अगर हम क्लीन कोल टेक्नोलॉजी में उनके साथ में अपने कोऑपरेशन कर लें तो हम लोगों का जो भी दिक्कतें हैं पावर सेक्टर में, वो सब की सब दूर हो जाएंगी, क्योंकि एफिशिएंट हमको पावर मिल जाएगी और क्लीन पावर मिल जाएगी।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म
और इसमें जो है न्यूक्लियर का अगर साथ में हो जाता है तो उसमें यह है कि जो अमेरिका के साथ में हमारे प्रोजेक्ट्स वो अटके हुए हैं अभी, तो वो आगे चल पड़ेंगे, क्योंकि जापानीज़ कंपनीज जो हैं वो अमेरिकन कंपनीज के साथ में उनका बहुत कोलैबोरेशन है, बल्कि वही टेक ओवर कर रखा है उन्होंने, वेस्टिंग हाउस को उनका वो तोशिबा ने टेक ओवर कर रखा है।
हाँ, वेस्टिंग हाउस। हम्म
तो वही उसमें जब तक कि उनका एग्रीमेंट साथ में नहीं होगा तो हम आगे चल ही नहीं पाएंगे।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल। और रक्षा के क्षेत्र में आपने रक्षा के क्षेत्र में उतना जोर नहीं दिया।
रक्षा के क्षेत्र में मेरा यही है कि अभी शुरुआत करनी है, क्योंकि उन्होंने नई डिफेंस, एक्टिव डिफेंस पॉलिसी उन्होंने अब, अब अडॉप्ट करी है, उसमें कोऑपरेशन विद अदर कंट्रीज भी इसमें आ जाता है।
हम्म हम्म हम्म
और चूंकि जापान का भी इंटरेस्ट है कि अफगानिस्तान वगैरह में जो है वहाँ पे स्टेबिलिटी रहे, भारत का इंटरेस्ट है, और जापान ने हमेशा माना है कि जो भारत के व्यूज़ हैं अफगानिस्तान के बारे में, इस एरिया के बारे में, उनको प्रेमेसी मिलनी चाहिए।
हम्म बिल्कुल। और जापान की अपनी चिंताएं भी अब आतंक को लेकर आ रही हैं, क्योंकि दाइश ने उनके दो नागरिकों को एग्जीक्यूट किया और बाकी जगह भी उनके नागरिक अब निशाने पे आ रहे हैं, तो वहाँ पर भी भारत मददगार साबित हो सकता है।
जी अभी आतंकवाद के मसले पे भी जापान मानता है कि भारत के पास ऐसी इंफॉर्मेशन है, भारत के पास जो ऐसी वो है, सब नॉलेज है जो उसको साथ में लेके चला जा सकता है। और भारत जो है उसमें मुस्लिम
हम्म हम्म भारत की इंटेलिजेंस का केंद्र है जापान के लिए।
जापान के लिए सब वो देश मिलके जाना चाहते हैं। अमेरिका और यूरोप के देशों ने भी ये माना है कि भारत के साथ में जो कोऑपरेशन होता है एंटी टेररिज्म पे बहुत महत्वपूर्ण है वो, और साइंटिफिक कोऑपरेशन तो कह रहा ही।
हम्म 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 और डॉक्टर जोशी, आपके लिए सबसे बड़े टेक अवेज क्या रहेंगे, अगर आपकी उम्मीद क्या है इसमें?
नहीं, हमारी उम्मीद ये है कि हिंदुस्तान के पूरे ट्रेड में एक इंफ्रास्ट्रक्चर की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इंफ्रास्ट्रक्चर को एक, मुझे ऐसा लगता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर समझौता होगा। Rail bullet train is one, then freight corridors का दूसरा है, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर तीसरी चीज़ है, और दूसरा जापान से हमारे मेजर इंपोर्ट्स में high end you know the port development is another thing जिसके अंदर हमारा हो सकता है।
हम्म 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 हम्म
फिर वैसे ही सिटी डेवलपमेंट है, इंडस्ट्रियल पार्क्स हैं, उसके
किसी सॉफ्ट लोन देने वाली एजेंसी की भी सेटअप करने की जॉइंट वेंचर की बात हो रही है।
वो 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 because Japan has got a lot of finance and India has got a lot of growth, so I think it's a great synergy if I think this goes on.
hmm hmm
और मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ ऐसे, अच्छा जापान की कल्चर एक ऐसी है कि जापानीज कल्चर में once you negotiate it takes a long time.
Hmm
You know, like most uh, uh, Westerns, they don't take decision quickly. Japanese decision में टाइम लगता है, लेकिन वो डिसीजन थोड़ा लॉन्ग टर्म होता है, थोड़ा क्या बहुत लॉन्ग टर्म होता है।
हम्म
So Japanese take time, so they are taking time, but you know like you see, अगर किसी कंट्री की कंपनी का मेजर प्रेजेंस हिंदुस्तान में तो जापानीज कंपनीज का है, और उसी तरह से मुझे लगता है इसमें टाइम लगेगा।
हम्म
और ये बुलेट ट्रेन एक शुरुआत है, उसके बाद में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, और ये स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट है, where I think we need FDI in in management of the urban areas, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है।
okay ओके
और जो पोल्यूशन की बात हो रही है उसके लिए तो निश्चित रूप से अगर ये एटॉमिक एनर्जी का बैठता है, वैसे हम अल्टरनेट एनर्जी की बात कर रहे हैं, बट अल्टरनेट एनर्जी की उसकी कॉस्ट इफेक्टिवनेस है, उसके लॉन्ग टर्म रिपरकशंस हैं, but atomic energy something in which we target I think to achieve targets very soon. तो अगर ये होता है तो मुझे लगता है एक बहुत अच्छी बात है और कुछ ना कुछ पॉजिटिव है, क्योंकि ये एक म्यूचुअली कंपेटिबल रिक्वायरमेंट है दोनों कंट्रीज की, और इसलिए हाँ बताइए।
हम्म और इन्हीं में सब आपको लगता है कि ठोस प्रगति इस दौरे में होगी?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से, निश्चित रूप से। और अगर इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग को अगर ये सपोर्ट मिलता है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में सपोर्ट मिलता है, तो this will add India to to for make in India and export. और ये निश्चित रूप, ये एक लॉन्ग टर्म है। अगर आप देखो चाइना और हमारे एक्सपोर्ट इंपोर्ट क्या है, हम नॉर्मली रॉ मटेरियल एक्सपोर्ट करते हैं अभी तक। इंडिया कभी so far we have not been exporting manufactured goods, और मैन्युफैक्चर्ड गुड तो हमारा अपने अपने लिए नहीं होता। मान लो आप लैपटॉप यूज कर रहे हो, मोबाइल यूज कर रहे हो, you know 90-95% of these things are imported. तो ये तब तक नहीं होगा जब तक हम अपनी मैन्युफैक्चरिंग नहीं करेंगे। और उस मैन्युफैक्चरिंग के लिए basically both the technology and the infrastructure, और इस इनकी ये जो इक्वेशन है the both prime ministers Abe and you know Modi ji, और इससे मुझे लगता है कि निश्चित रूप से अच्छा होगा।
जी, वो वो भी होगा, वो भी होगा।
और भारत का जहां तक एक्सपोर्ट का ताल्लुकात रहा, हमारे तो हिस्टोरिकल रिलेशंस रहे हैं इनसे।
जी जी बिल्कुल।
Buddhism is the Indian export to Japan to India for a centuries before, और उसके लिए तो आप जाओगे तो वहां पे इंडियन कल्चर सदियों से हमारा चला आ रहा है।
चलिए, सदियों से सदियों से आदान प्रदान चलता रहा है और सभी का फायदा हुआ है इसमें। भारत और जापान हमेशा से ही दोस्त रहे हैं और अब उम्मीद है कि दोस्ती और भी मजबूत होगी, बिल्कुल पुख्ता होगी इस दौरे के दौरान, और हम आपको हर खबर इसके बारे में देते रहेंगे। फिलहाल आप हमारे स्टूडियो में आए उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और हर ताज़ा खबर के लिए आप देखते रहिए DD News.